नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि आखिर russia का खास मित्र, परम मित्र China वेस्टर्न sanctions में, स्विफ्ट बैन में पश्चिमी देशों का साथ क्यों दे रहा है। आप में से कई लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछा पिछले दो दिन में कि आखिर China russia का खुलकर साथ क्यों नहीं दे रहा, western countries के साथ है, स्विफ्ट बैन में उनका सपोर्ट कर रहा है। इनफैक्ट China के दो सबसे बड़े बैंक्स ने रशियन कमोडिटीज मार्केट में पैसे को, फाइनेंस को पूरी तरह से बंद कर दिया है। ये बताता है कि चाहे China और russia कितने भी घनिष्ठ मित्र क्यों ना हो, कितनी भी उनकी इकोनॉमी आपस में लिंक्ड क्यों ना हो, यूएस के सैंक्शन से बचना काफी मुश्किल है। अब ये कमोडिटीज मार्केट क्या होता है, किस तरह से ये रोका गया है, इस सबको मैं आपको समझाऊंगा अभी। अगर आप इस russia Ukraine conflict के बारे में डिटेल्स प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर भी कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए। If you want to download the PDFs तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स भी आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे। रात आठ बजे आज मॉडर्न हिस्ट्री के एमसीक्यूज को हम डिस्कस करने वाले हैं, उसका लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। Do join that class. अगर यूपीएससी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, तो Unacademy के प्लेटफॉर्म पर आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। 35% डिस्काउंट चल रहा है हमारे कॉम्बो कोर्सेज में, जिसमें हम पूरा सिलेबस, जीएस, ऑप्शनल सब कुछ आपको कवर करवाते हैं। So do check out the link given in the comment below. और अभी सिक्स मंथ्स का एडिशनल एक्सटेंशन भी मिल रहा है Subscription पे, अगर एक साल का Subscription आप अवेल करते हैं तो। अब आ जाते हैं एक बार ukraine russia की लड़ाई पर। So as of Monday morning, आज यानी कि 28 फरवरी को जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तब Ukraine का काफी हिस्सा अभी भी russia के कंट्रोल में है। हालांकि दोनों देशों के बीच में बातचीत शुरू हो गई है। बातचीत क्यों शुरू हुई? क्योंकि russia ने न्यूक्लियर थ्रेट फाइनली दे दिया है, न्यूक्लियर धमकी दे दी गई है russia की तरफ से। उस पर मैंने कल रात एक वीडियो भी बनाया था, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। और अभी भी russia Ukraine के कई शहरों के बाहर सेना अपनी लेकर बैठा है। हालांकि बड़े-बड़े शहर जैसे कि खार्किव और कीव में अभी भी रशियन कंट्रोल नहीं आ पाया है, and they are having talks today in Belarus, near the Belarus border. So let's see कि उसका नतीजा क्या होता है। फिलहाल के लिए ऐसा लग रहा है कि लड़ाई थोड़ी सी थम सी गई है। याद रखिए, युद्ध समाप्त नहीं हुआ है, लेकिन एक ठहराव जरूर आ गया है। जैसे ही russia ने Ukraine पर हमला किया था, उसी दिन पश्चिमी देशों ने russia पर sanctions लगाने शुरू कर दिए थे, आर्थिक प्रतिबंध। कई देश जैसे कि यूएस, यूके, जापान, इन सब ने आर्थिक प्रतिबंध लगाए russia पर। अब ना तो russia की कंपनीज इन देशों के बैंक्स के साथ डील कर सकती हैं, ना ही बड़े-बड़े समझौते किए जा सकते हैं, ना लोन लिया जा सकता है। So all kind of financial activities that was done by the Russian state owned oil and gas companies, वो इन देशों के फाइनेंशियल मार्केट्स के माध्यम से नहीं हो सकती। हालांकि इसको लेकर जो बाइडन और USA की बहुत आलोचना भी हुई कि आपको सेना भेजनी चाहिए और आप आर्थिक प्रतिबंध पे प्रतिबंध लगाए जा रहे हो, हर दिन नए प्रतिबंध अनाउंस करते हो, लेकिन ये स्ट्रैटेजी काफी हद तक कारगर रहती है और इसका नतीजा हमें चार दिन के अंदर ही देखने को मिल गया है। सबसे बड़ा असर इसका हमें देखने को मिला है कमोडिटीज मार्केट में, और कमोडिटीज मार्केट रशियन इकोनॉमी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अभी कमोडिटीज होती क्या है, देखिए आप सभी स्टॉक मार्केट या शेयर्स के बारे में जानते होंगे, तो वहां पर हम क्या करते हैं, हम ट्रेड करते हैं कंपनीज के स्टॉक्स में। उसी प्रकार का एक कमोडिटीज मार्केट होता है। कमोडिटी यानी कि कोई भी ऐसी वस्तु जो धरती से डायरेक्टली निकाली जा रही है, it is something like oil, गोल्ड, सिल्वर, अनाज, गेहूं, चावल, ये सब क्या है? प्राइमरी प्रोडक्ट्स हैं, ये प्रोसेस नहीं हुए हैं। प्रोसेस प्रोडक्ट क्या होंगे? शुगर, कोको, ये सब प्रोडक्ट प्रोसेस होते हैं। तो प्राइमरी कमोडिटीज ट्रेड होती है। जी हाँ, इनका भी व्यापार होता है, इनका अपना एक कमोडिटीज मार्केट है which is just like share market but it runs parallel to the actual share market, जहां पर आप कंपनीज के शेयर्स को ट्रेड करते हैं। कमोडिटीज मार्केट कुछ इस प्रकार से नजर आते हैं। Crude oil, gasoline, heating oil, इन सब का यहां पर आप देख रहे हैं कि रेट है, कुछ प्राइस है, उसमें कुछ बदलाव हुआ है, प्रॉफिट लॉस वगैरह होता रहता है। और इस तरह के कमोडिटीज मार्केट दुनिया में कई देशों में है। सबसे बड़ा मार्केट जो है वो यूएस में शिकागो वाला मार्केट है, which is run by the Chicago board of trade. तो जो न्यूयॉर्क में स्टॉक एक्सचेंज है वहां पर शेयर मार्केट वाली ट्रेडिंग होती है और ये कमोडिटीज की जो सबसे बड़ी ट्रेडिंग है वो शिकागो में होती है। ट्रेडिंग होती कैसे है? देखिए, फ्यूचर्स नाम की एक चीज होती है। फ्यूचर का मतलब भविष्य। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स बनाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लो कि मैं एक ट्रेडर हूं, मैं खेती वेती नहीं करता, मैं शिकागो के एक्सचेंज में जाकर ये देखूंगा कि गेहूं को इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करने वाली कौन सी कंपनीज हैं और वहां पर मैं उनके साथ एक डील करूंगा कि हम वीट फ्यूचर्स पर एक रेट तय कर लेते हैं। तो अब मैं उस कंपनी को कहूंगा कि आप आज से चार महीने बाद मुझे अनाज लेट से हंड्रेड डॉलर्स प्रति सौ किलोग्राम की दर से आप मुझे दे दीजिएगा। हंड्रेड डॉलर्स मैं आज आपको पैसे देने को तैयार हूं, we will enter into a contract कि हंड्रेड डॉलर्स पर, पर हंड्रेड केजीज मैं आपको इसका प्राइस देने वाला हूं। तो ये प्राइस हमने लॉक इन कर लिया, ओके। और ये वीट की फ्यूचर डेट है। अब मुझे इससे मतलब नहीं है कि बारिश हो गई, बर्फ गिर गई, ओलावृष्टि से आपकी फसल खराब हो जाती है, तो उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। अगर मुझे फसल मिलती है तो मुझे हंड्रेड डॉलर्स पर हंड्रेड केजी उसे देना होगा, चाहे वो किसी भी क्वालिटी का है, अगर मैंने उस कंपनी या उस ट्रेडर के साथ लॉक इन किया है तो। इससे फायदा ये होता है, कुछ किसानों को इससे फिक्स प्राइस मिल जाता है। तो मान लीजिए कि अब वो कंपनी है, वो आगे जाकर किसानों को बोल देगी कि देखिए हमें हंड्रेड डॉलर मिल रहा है, हम आपको एट्टी डॉलर दे देंगे और ये आप एडवांस में पैसा पकड़ो, आपको बस अनाज हमें बेचना है और अस्सी डॉलर से एक रुपया ऊपर या एक रुपया नीचे हम आपको नहीं देने वाले हैं। अब मान लो कि उस साल उस किसान की फसल बहुत ही बम्पर हुई है, बहुत ही अच्छी फसल हुई है, हो सकता था कि वो ओपन मार्केट में उसे उस दिन जाकर बेचता चार महीने बाद, तो उसे शायद एटी फाइव डॉलर मिल जाते, लेकिन उसे चार महीने पहले ही अश्योर्ड एट्टी डॉलर मिल गए, उसको आश्वासन है पूरा कि उसको उसकी फसल का अस्सी डॉलर मिलेगा। मान लो कि फसल उतनी अच्छी नहीं हुई है, क्वालिटी थोड़ी सी खराब है, तो ओपन मार्केट में जाकर बेचता तो शायद सत्तर डॉलर मिलते, लेकिन अब चार महीने पहले ही उसे अस्सी डॉलर का वादा किया जा चुका है, तो उसमें उस किसान का भी फायदा हो जाता है। हालांकि किसान का फायदा इसमें कम है, मेनली जो व्यापारी होते हैं उनका फायदा होता है, और वो बेट किस पे करते हैं मैं आपको ये भी बता देता हूं। The main betting is on the future, कि दुनिया में जियोपॉलिटिकल सिचुएशन कैसी रहेगी। जैसे अभी आप जानते हैं कि सौ डॉलर पर क्रूड चल रहा है, राइट। तो किसी ना किसी ने आज से छह महीने पहले ही अगर प्रेडिक्ट कर लिया होगा तो उन्होंने बेट लगाया होगा कि सौ डॉलर के ऊपर जाएगा क्रूड, और ऐसे में उन्होंने उस बेट पर अभी काफी पैसा कमा लिया होगा। तो इस तरह से ट्रेडर ट्रेडिंग मार्केट्स वगैरह चलते हैं, तो आपको उसमें नहीं जाना है। आप ये समझिए कि russia के लिए कमोडिटीज मार्केट क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो, russia में नेचुरल कमोडिटीज बहुत सारी हैं, बहुत सारे प्राकृतिक संसाधन हैं जिनका दोहन करके russia अपनी इकोनॉमी को चलाता है। तेल, गैस, अनाज। आपको पता है russia दुनिया का सबसे बड़ा गेहूं का एक्सपोर्टर है। दुनिया का 18% ग्लोबल वीट एक्सपोर्ट केवल russia से होता है, क्योंकि उनकी आबादी कम है और जमीन बहुत है, अनाज बहुत है, अनगिनत रिसोर्सेज हैं उनके पास, नेचुरल रिसोर्सेज। तो हर चीज़ की कमोडिटी ट्रेडिंग होती है और रशियन इकोनॉमी के लिए ये कमोडिटी ट्रेडिंग बहुत फायदेमंद है। वहाँ की कंपनीज भी इसमें बहुत पैसा कमाती हैं, लेकिन इस ट्रेडिंग के लिए आपको पैसा चाहिए, क्रेडिट चाहिए। तो मान लीजिए कि आप किसी कंपनी को प्रॉमिस कर रहे हैं, जो भी आपका लॉक इन प्राइस है, तो वहां पर आप 100-200 डॉलर में नहीं करते हैं ट्रेड, वो ट्रेड जाता है कई बार मिलियंस ऑफ डॉलर्स में। और ये मिलियंस ऑफ डॉलर्स कहां से आता है? बैंकों से लोन लेते हैं कंपनी, सभी के पास इतना पैसा होता नहीं है। So many corporations, many trading houses, they take credit from banks. लेकिन ये आसान लोन नहीं होता है, ये आपको और मुझ जैसे आम आदमी को नहीं मिलेगा, ये बड़ी-बड़ी कंपनीज को ही मिलता है, लेकिन मिल जाता है, ठीक है। तो इसमें उन्हें लेटर ऑफ क्रेडिट चाहिए। ये लेटर ऑफ क्रेडिट सुनकर कई लोगों को वो पीएनबी वाला घोटाला याद आ गया होगा, ये बिल्कुल वही है लेटर ऑफ क्रेडिट। तो वो letter of credit banks issue करते हैं, उसके बेसिस पर ट्रेड होता है। ये पूरा मार्केट काफी इंट्रिकेटली लिंक्ड है। हर्षद मेहता के जो दीवाने हैं उनको चीज समझ में आ गई होगी कि मैं किस दिशा में जा रहा हूं। तो ओवरऑल होता यह है कि इस कमोडिटीज मार्केट पर russia की इकोनॉमी काफी निर्भर है और china में कई सारे कमोडिटी मार्केट्स हैं जहां पर रशियन कंपनियों को फायदा होता है, russia की कमोडिटीज की ट्रेडिंग होती है। क्योंकि russia क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है, तो ऑयल एंड गैस का जो प्रोडक्शन है, ऑयल ट्रेडिंग, गैस ट्रेडिंग, इन सब की बहुत भारी ट्रेडिंग होती है चाइनीज एक्सचेंजेस पर और रशियन कंपनीज की। russia अपने देश के इन संसाधनों का दोहन करता है, कोल, पेट्रोलियम, और फिर उन्हें भेज देता है china. china उसका बहुत बड़ा खरीदार है, वहां पर इन कमोडिटीज की ट्रेडिंग होती है जिससे रशियन कंपनीज का भी फायदा होता है। तो ऐसे में russia के लिए ये कमोडिटीज वाला पैसा एक्सेस करना बहुत जरूरी है। china के सबसे बड़े बैंकों में से एक industrial and commercial bank of China ICBC ने रशियन कमोडिटीज की ट्रेडिंग के लिए पैसा देना बंद कर दिया है, खास करके डॉलर डिनोमिनेटेड क्रेडिट नहीं दे रहे हैं पिछले कई दिनों से, जब से sanctions लगाए गए हैं, क्योंकि यही वो सैंक्शन है। आप सुनते हैं ना आर्थिक प्रतिबंध सैंक्शन, वो ये सैंक्शन होता है कि दुनिया का कोई भी बैंक रशियन कमोडिटीज की ट्रेडिंग के लिए अब इस तरह के क्रेडिट को नहीं देगा, उधार नहीं देगा, राइट। हालांकि कुछ बैंक अभी भी न्यूज आ रही है कि yuan denominated letter of letter of credit दे रहे हैं, क्योंकि china अपनी करेंसी को russia में अभी बैन नहीं कर रहा है, अपनी तरफ से कोई अलग सैंक्शन नहीं लगाया है। हालांकि इस पर भी रिस्ट्रिक्शंस चल रहे हैं और ये लेटर ऑफ क्रेडिट भी आसानी से नहीं मिल रहे हैं। अगर आप युआन में भी लेना चाहते हैं, china की करेंसी में भी लेना चाहते हैं, तो भी वो बड़ी मुश्किल से मिल रहा है। china का दूसरा बड़ा bank, bank of China limited, इसने भी रशियन कमोडिटीज की ट्रेडिंग बंद कर दी है अपने खुद के असेसमेंट के बाद। इन्होंने तो वेस्टर्न sanctions का इंतजार भी नहीं किया, ये तो कह रहे हैं खुद ही कि रशियन कमोडिटीज बहुत रिस्की हैं और हम इसके लिए पैसा नहीं देंगे। हालांकि अभी तक चाइनीज रेगुलेटर्स ने इन दोनों बैंक्स को ऑफिशियली ये नहीं कहा है कि आप russia की कमोडिटीज को पैसा देना बंद कर दो, लेकिन ये बैंक्स अपने आप में इतने सचेत हो गए हैं कि इन्होंने पहले से ही ये काम कर दिया है। तो अब russia के लिए आगे का रास्ता कैसे होगा? तो देखिए, russia की कमोडिटीज मार्केट की हालत बहुत खराब हो चुकी है। उनकी जो करेंसी है rouble, it has lost thirty percent value in the past few days. One third उनकी करेंसी नीचे आ चुकी है। और russia में कल न्यूज आ रही थी कि सारे बैंक्स पर लोग जाकर अपना पैसा विड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं। So there is a line outside ATMs. वो होता ही है जब भी कोई फाइनेंशियल क्राइसिस होता है, हर कोई यही सोचता है सबसे पहले जाकर अपना बैंक से पैसा निकाल लूं, वरना बैंक डूब गया तो मेरे पैसे का क्या होगा। तो ये स्थिति अब russia की इकोनॉमी में आ रही है, which shows that sanctions do work. कल ये खबर भी आ रही थी सिंगापुर से कि कई चाइनीज कंपनियां जो सिंगापुर के बैंक से पैसा लेती हैं russia से कोयला आयात करने के लिए, उन्हें क्रेडिट लाइन अब नहीं मिल रही है। और ये इंडस्ट्री पूरी आपको मैं बता दूं क्रेडिट पर चलती है। क्रेडिट यानी कि आप बैंक से पैसा लेते हैं, कुछ मिलियंस ऑफ डॉलर्स आपने बैंक से उधार लिए, उस पैसे से आपने russia से माल खरीदा, कोयला आया, उस कोयले को बेचा गया अंतर्राष्ट्रीय मार्केट्स में और उससे जो प्रॉफिट होता है उससे आप बैंक का पैसा वापस चुका देते हैं। लेकिन ये साइकिल बैंक्स के ऊपर काफी हद तक निर्भर है। तो सिंगापुर के भी बैंक्स ने लेंडिंग सीधी बंद कर दी है and Singapore is also a big commodities trading centre by the way. तो इसीलिए चाइनीज और रशियन दोनों कंपनीज को यहां पर नुकसान होगा, लेकिन russia को नुकसान ज्यादा है क्योंकि russia को एक्सपोर्ट करना है अपना रिसोर्स, china को तो केवल खरीदना है। वो दूसरी चीज़ों की ट्रेडिंग कर लेंगे। अगर थोड़े दिन के लिए रशियन कमोडिटीज़ का ट्रेड नहीं होता तो वो ट्रेडर्स जो हैं वो कुछ भी और ढूंढ लेंगे ट्रेड करने के लिए। तो पहले ऐसा लग रहा था कि पश्चिमी देश अगर russia पर सैंक्शन लगा देते हैं तो भी russia को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इनफैक्ट मैंने भी अपने एक वीडियो में आपको ये बताया था दो दिन पहले कि जब तक china का मार्केट इनके पास है तब तक russia सिक्योर्ड है, they have a lot of trading with China. लेकिन हैरानी की बात यह है कि china भी इन sanctions में पश्चिमी देशों का साथ दे रहा है, उसने russia का खुलकर साथ नहीं निभाया है और वो भी sanctions में पूरी तरह से सहयोग कर रहा है। तो china आखिर ऐसा क्यों कर रहा है? china तो russia का इतना अच्छा घनिष्ठ मित्र है, कई बार दोनों एक ही तरह की बात करते हैं। एक जो नए कोल्ड वॉर की स्थिति बन रही है उसमें अक्सर ये देखा जाता है कि russia china शायद एक तरफ है और दूसरी तरफ यूएस और पश्चिमी देश। तो ऐसे में china को क्या जरूरत आन पड़ी कि वो russia का साथ नहीं दे रहा, अपने मित्र का साथ ना देकर अपने सो कॉल्ड दुश्मन अमेरिका का साथ दे रहा है? इसका कारण है व्यापार। तो china जो है एक बहुत बड़ा व्यापारी देश है, it is one of the largest trading countries in the world और इनके लिए पश्चिमी देशों का ट्रेड ज्यादा जरूरी है। हाँ, russia इनको एनर्जी सप्लाई करता है, नई नई गैस पाइपलाइंस भी दोनों देशों के बीच में हर साल आती रहती है, they have a lot of gas trading, तो russia से गैस आती है। लेकिन china अपने यहाँ पर जो मैन्युफैक्चर करता है वो सारा माल जाता कहाँ है? पश्चिमी देशों में ज़्यादा जाता है। अगर आप इस चार्ट को देखोगे तो अकेले यूएस से इनका 600 बिलियन डॉलर का ट्रेड है, यूरोपियन यूनियन से 600 बिलियन, जापान 300 billion, Hong Kong 286 billion, South Korea 280 billion. Russia इस लिस्ट में 12वें नंबर पर आता है। russia china का ट्रेड 84 बिलियन डॉलर था 2018 में। तो कहाँ ये 600 बिलियन डॉलर और कहाँ ये 84 बिलियन, कौन सा ज़्यादा ज़रूरी है? आप जिसके साथ ज़्यादा बड़ा व्यापार करते हैं उसी से तो आप ज़्यादा फोकस रहेंगे, आपकी इकोनॉमी उनके साथ ज़्यादा इंटीग्रेटेड है। तो russia china स्ट्रेटेजिकली मिलिटरीली शायद एक दूसरे का साथ रखना चाहते हो, लेकिन व्यापार china को ये अनुमति नहीं देता कि वो पश्चिमी देशों का दामन पूरी तरह से छोड़ दे और उनके खिलाफ चला जाए। So western nations are buying all of those Chinese exports और पूरा इंटरनेशनल मार्केट डॉलर डिनोमिनेटेड है, तो डॉलर डिनोमिनेशंस में वो व्यापार करना जरूरी है। अगर China के बैंक्स रशियन कमोडिटीज को आज फाइनेंसिंग देते हैं और इन sanctions को नहीं मानते, तो कल को क्या होगा, सेकेंडरी sanctions लगेंगे इन्हीं बैंक्स पर। तो ये जो आईसीबीसी और China बैंक लिमिटेड है, इन पर sanctions लगने शुरू हो जाएंगे और इन पर सैंक्शन लग गए तो इनका अपने देश में जो व्यापार है वो पूरा ठप हो सकता है। तो आप जानकर हैरान होंगे कि China ने हमेशा पश्चिमी sanctions का साथ दिया है, चाहे वो Iran, North Korea, North Korea तो उसका बेस्ट फ्रेंड है, नॉर्थ कोरिया तक पे जो sanctions लगे थे उनमें भी China के इंस्टीट्यूशंस ने हमेशा पश्चिमी देशों का साथ दिया है and they have sanction North Korea always. तो ये हमें स्पष्ट रूप से दर्शाता है कि China हमेशा पश्चिमी देशों के आर्थिक प्रतिबंधों को सीरियसली लेता है, क्योंकि उसकी खुद की इकोनॉमी पश्चिमी देशों के साथ बहुत जबरदस्त तरीके से इंटरलिंक्ड है। They have large trading volumes which it can not afford to lose. ये इतना बड़ा व्यापार जो पश्चिमी देशों के साथ करता है उसको ये नहीं छोड़ सकता। और ये पश्चिमी देश के जो व्यापार वाले मार्केट हैं ये सारे डॉलर में ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो मान लो अगर कल को China बोल भी देता है कि ठीक है हम sanctions मान लेते हैं, आपके साथ डॉलर में ट्रेड नहीं करेंगे, russia के साथ भी डॉलर में ट्रेड नहीं करेंगे, हम अपनी करेंसी युआन में russia के साथ व्यापार करते रहेंगे, तो उसे नुकसान होगा अंतर्राष्ट्रीय मार्केट्स में, क्योंकि वो डॉलर को एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो चाहे जियोपॉलिटिक्स कुछ कहती हो, लेकिन व्यापार China को कुछ और ही कहने पर मजबूर कर रहा है। इनफैक्ट शी जिनपिंग ने अभी क्या स्टेटमेंट दिया था कि वक्त आ गया है कि कोल्ड वॉर की मेंटालिटी को छोड़ दो। कोल्ड वॉर मेंटालिटी क्या थी कि वो मेरा दुश्मन है, दुश्मन का दोस्त मेरा भी दुश्मन। ये सोच रखने का समय जा चुका है। आप इंडिविजुअली उस देश के साथ अपने रिश्ते नाते देखिए, अपने आर्थिक संबंध देखिए। कोल्ड वॉर की सोच को छोड़ने का समय आया है। शी जिनपिंग बार बार इस चीज पर जोर दे रहे हैं। मतलब जितना न्यूट्रल भारत है ना इस वक्त, उतना ही न्यूट्रलिटी China भी दिखा रहा है, जबकि China से लोग उम्मीद कर रहे थे कि वो russia का सपोर्ट करेगा। तो China ने इस कोल्ड वॉर मेंटालिटी को पूरी तरह से नकार दिया है और कहा है कि सब आपस में सहयोग करो, बढ़िया से व्यापार करो, सब मिल बांट के अच्छे से व्यापार करेंगे। तो अभी कई पॉलिटिकल एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि जैसे कोल्ड वॉर के दौरान ओरिजिनल जो शीत युद्ध था उसमें नॉन अलाइंड मूवमेंट का लीड किया था इंडिया ने, उसी तरह से China अब अपने आप को देख रहा है कि ये जो 21वीं सदी में शीत युद्ध आ रहा है ना फिर से, this is like cold war 2.0, इसमें China अपने आप को नॉन अलाइनमेंट का लीडर दिखाना चाहता है या एडवर्टाइज करना चाहता है। इस नॉन अलाइनमेंट का एक बहुत बड़ा कारण बीआरआई प्रोजेक्ट्स भी हैं। China के इन्वेस्टमेंट्स कहां कहां हैं? russia में भी हैं, Ukraine में भी हैं, यूरोपियन देशों में भी हैं, साउथ अमेरिका में भी हैं। तो China किसी को नाराज नहीं कर सकता, उसके सभी जगह इन्वेस्टमेंट्स हैं। They have invested around 125 billion dollars in Russia just for this BRI project. Ukraine में उन्होंने अरबों रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। तो ऐसे में वो दोनों ही देशों को चाहता है कि शांति बनाए रखें और आपस में कोई लड़ाई झगड़ा ना करें। और China पता है सभी देशों को अभी क्या बोल रहा है, जितने भी ये जो छोटे छोटे अफ्रीका अमेरिका के देश हैं जिनमें उसने बीआरआई के इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, उनको जाकर China ये दर्शा रहा है कि देखो यूएस russia का दामन छोड़ो, ये तो आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, यूएस का इन्वेस्टमेंट आएगा तो भी अल्टीमेटली वो कभी ना कभी आप पर दबाव बनाएगा कि russia के साथ ऐसे कर लो, russia से व्यापारिक संबंध खत्म कर लो। हम इस तरह की सोच लेकर नहीं आते हैं। We bring business purely, हम तो यहाँ धंधा करने आए हैं, व्यापार करने आए हैं, आपका भी फायदा होगा, हमारा भी फायदा होगा, इस तरह से बातें russia पिछले कई महीनों से सारे बीआरआई कंट्रीज को कह रहा है और बीआरआई में लगातार हर महीने कोई ना कोई नया देश जुड़ रहा है। सो रिसेंटली साउथ अमेरिका का एक कंट्री इस बीआरआई में जुड़ा है। क्या कोई मुझे बता सकता है कि वो कौन सा देश है? मैंने अपने एक प्रीवियस lecture में उसका नाम भी लिया था। सो कमेंट बताइए कि कमेंट करके बताइए कि वो कौन सा देश था। अब पिछले तीन चार दिनों से मैं देख रहा हूं कि कई कमेंट्स इस बारे में आ रहे थे कि सर इंडिया russia को सपोर्ट क्यों नहीं कर रहा ओपनली, क्यों हम खुल के russia के साथ में नहीं आ रहे हैं, क्या भारत को नेटो जैसी मिलिट्री अलायंस में नहीं शामिल हो जाना चाहिए, आजकल तो हम अमेरिका के ज़्यादा नज़दीक हैं, क्या हमें कोई मिलिट्री अलायंस कर लेना चाहिए, क्यों हम यूएस के खुलकर सपोर्ट में नहीं है। तो देखिए, इसके लिए आपको थोड़ा सा पीछे इतिहास में जाना होगा। भारत जब आज़ाद हुआ था उस समय वर्ल्ड वॉर टू खत्म ही हुआ था और वर्ल्ड वॉर टू के समय हमारे जो नेता थे उन्होंने बहुत इस पर सोच विचार किया, विचार विमर्श किया और ये देखा कि ये युद्ध हमारा था ही नहीं। इनफैक्ट आप मेरे मॉडर्न हिस्ट्री के lecture सीरीज में एल फिफ्टी वन देखिएगा, उसमें मैंने इस मुद्दे को डिटेल में डिस्कस किया है कि गांधी, नेहरू, बोस, इन सबकी क्या सोच थी वर्ल्ड वॉर के बारे में। तो अल्टीमेटली वर्ल्ड वॉर में हमारा तो नुकसान हुआ, हमारे सैनिक मारे गए वहां पर, और क्या वो लड़ाई हमारी थी? नहीं। तो हम जब आज़ाद हुए तो हमने ये तय किया कि हम इस तरह की मिलिट्री अलायंसेस से दूर रहेंगे। So India has historically stayed away from NATO, SEATO, इस तरह की कोई मिलिट्री अलायंस हमने ज्वाइन नहीं करी। इनफैक्ट सोवियत यूनियन से भी हम अच्छे संबंध रखते थे, लेकिन उनके साथ भी हम ना तो कोई वॉर्सो पैक्ट में या बगदाद पैक्ट में शामिल हुए। हम हमारी धरती को पश्चिमी देश या सोवियत यूनियन या russia की आर्मी से हमेशा मुक्त रखना चाहते हैं और इस दिशा में हमने हमेशा ऐसे कदम उठाए कि भारत न्यूट्रल रहे इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स में। आपको ये lecture कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए। टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy पर अगर आप लाइव पढ़ना चाहते हैं देश के बेस्ट एजुकेटर्स से तो आप हमारा एक Subscription अवेल कर सकते हैं। प्लस या आइकॉनिक कोई भी Subscription ले लीजिए। अभी कॉम्बो Subscription जिसमें ऑप्शनल भी शामिल है उस पर थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट चल रहा है। लिंक नीचे पहले कमेंट में मिल जाएगा। मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का कोर्स चल रहा है प्लस प्लेटफॉर्म पर, सुबह आठ से दस बजे classes होती है, which is perfect for working aspirants. तो अभी ये स्टार्ट ही हुआ है, in case you want to join this, नीचे इसका भी लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, इसे ज्वाइन कर लो। नए बैचेस दो मार्च को स्टार्ट हो रहे हैं। कोई भी प्रॉब्लम है कोर्स से संबंधित तो इस, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। आइकॉनिक Subscription के बेनिफिट्स आपको यहाँ दिख रहे हैं, वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिल जाएगी। सभी कोर्सेज ईएमआई पर उपलब्ध हैं। हमारी टेस्ट सीरीज का फायदा उठाइए टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए। There are some free test series as well, join them. Thank you very much, have a great day.